Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो narration, narration के लिए पार्ट नंबर थर्ड। तो इस थर्ड नंबर पार्ट में हम क्या करने वाले हैं, चेंज ऑफ टेंसेस। ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक बार आपको बैक ले चलता हूँ कि हम जो है कि, अ, कहाँ से क्या कर रहे हैं। देखिए, narration के जो डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट में जब हम चेंज करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले जनरल रूल्स में तीन बातें हैं। सबसे पहली बात है चेंज ऑफ पर्सन्स, जो हम इससे पहले वाली वीडियो में कर चुके हैं। इस वीडियो में हम दोनों जो बातें हैं ना, change of tenses and, uh, change of other parts of speech जो है इस वीडियो में करने वाले हैं, जो कि हमारे जनरल रूल्स के अंतर्गत जो है आती हैं सारी की सारी चीज़ें। अब देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है चेंज ऑफ, आ, जो है टेंसेस में, इसमें क्या है कि हम जो है रिपोर्टिंग वर्ब और जो रिपोर्टिंग स्पीच है वो आप समझ ही गए होंगे कि किसको बोलते हैं। ठीक है, तो जो हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है वो हमारा या तो प्रेजेंट टेंस में हो या फ्यूचर टेंस में हो, तो हम इनडायरेक्ट जो स्पीच होती है उसको रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई चेंज नहीं करते हैं। जैसे कि अगर देखा जाए कि आगे देखते हैं हम, जैसे हमारा सेंटेंस देखिए आप एक बार, जैसे Mohan says I will go there. अब यहाँ पे देखिए ये हमारा है रिपोर्टिंग वर्ब और ये हमारा है रिपोर्टेड स्पीच। ठीक है, तो रिपोर्टेड स्पीच हमारा फ्यूचर में है तो हमारा उसका टेंस हम जो है चेंज नहीं करेंगे, सेम टू सेम रखेंगे और इसको हम जो है प्रेजेंट में ही रखते हैं। ठीक है, तो हमने क्या किया, मोहन सेज उसको लिख दिया, उसके बाद हमने दैट लगा दिया, जोड़ दिया। अब आई, आई हमारा देखिए पिछले वीडियो में हमने ये चीज़ें सीखी थी, है ना। आई हमारा जाएगा सब्जेक्ट के पास, सब्जेक्ट है हमारा प्रॉपर नाउन, इसको आप जो है ही में जो है नाउन प्रोनाउन चेंज करेंगे तो ही बन जाएगा थर्ड पर्सन का। ठीक है, फिर उसके अनुसार शैल नहीं होगा, विल होगा, गो वो आपका फर्स्ट फॉर्म, there और यूँ का यूँ हमने जो है लिख दिया। ठीक है, तो नेक्स्ट जो सेंटेंसेस लिखे हुए हैं ना वो आप आराम से पढ़ के देख लेना। अगर किसी भी सेंटेंस में आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें बताइएगा, हम उसके ऊपर वीडियो बना के डाल देंगे या आपके पास पर्सनली भी भेज देंगे, कोई दिक्कत नहीं है हमें। ठीक है, दूसरी बात, जब भी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो, वो तो था प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस में हो, जब भी हमारी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो तथा जो रिपोर्टेड स्पीच हमारा है वो प्रेजेंट टेंस में हो, तो हम इनडायरेक्ट स्पीच से में रिपोर्टेड जो स्पीच है उसको किस प्रकार से बदलते हैं, यहाँ पे देखिए। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात ये है कि जो रिपोर्टेड स्पीच है वो सिंपल प्रेजेंट टेंस में हो तो हम उसको सिंपल पास्ट टेंस में चेंज करते हैं। ठीक है, जैसे कि he said to me I write a letter. अब यहाँ पे क्या है, जो हमारा रिपोर्टेड स्पीच है वो हमारा जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो हमारा किसमें है, पास्ट टेंस में है, ठीक है। और जो हमारी reporting, reporting, reported, reporting verb है सॉरी, वो तो हमारी पास्ट टेंस में है। रिपोर्टेड स्पीच जो है वो हमारी प्रेजेंट टेंस में है, ठीक है। तो उसमें सबसे पहली चीज़ जो है प्रेजेंट टेंस को हम जो है किसमें चेंज करते हैं, पास्ट में चेंज करते हैं। तो सबसे पहले सैड टू को, इस चीज़ को ध्यान रखना है आपने, सैड टू को हम टोल्ड में चेंज करते हैं, ठीक है। ये कहीं पे लिख लीजिए या आपके पास बुक है तो आप निशान लगाएँ, जो ये इस तरीके के जो हाइलाइटर पेन्स होते हैं वो रखें अपने पास, पेंसिल रखें अपने पास, कॉपी रखें अपने पास, ठीक है। कुछ भी हो आपके पास होना चाहिए इस तरीके की चीज़, ठीक है। तो देखिए क्या करेंगे हम, ही सैड टू को टोल्ड में चेंज कर देंगे, ऑब्जेक्ट हमारा ऑब्जेक्ट की जगह पे ही रखेंगे तो हो जाएगा ही टोल्ड मी। उसके बाद डैट से हमने इसको जोड़ दिया, फिर हमारा आई है, यहाँ से हमारा जो रिपोर्टेड जो स्पीच है ना उसका मामला शुरू हो जाता है। तो हमारा आई जाएगा हमारे सब्जेक्ट के पास, बिकॉज ये फर्स्ट पर्सन है तो सब्जेक्ट के पास जाएगा। सब्जेक्ट हमारा है नो चेंज होगा क्योंकि वो थर्ड पर्सन है। फिर उसके बाद ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में इसको हम चेंज कर देंगे। एक बात तो ये है। दूसरी बात क्या है, अगर वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस का सेंटेंस हो, कहाँ पे, बाहर तो पास्ट में ही रहेगा, रिपोर्टिंग जो वर्ब है वो पास्ट में ही रहेगी, लेकिन रिपोर्टेड जो स्पीच है ना वो अगर कॉन्टीन्यूस टेंस में है प्रेजेंट में, तो हम उसको किसमें चेंज कर देंगे, पास्ट कॉन्टीन्यूस टेंस में चेंज कर देंगे, ठीक है। कोई मुश्किल काम नहीं है। ही सैड टू स्नेहा, हम इसको कर देंगे ही टोल्ड टू स्नेहा, फिर दैट, फिर I am doing my work को आई गया किसके पास, ही के पास, ही का ही रहा, उसके अनुसार वॉज डूइंग माई, माई के जगह पे हिज हो जाएगा, फिर ये इसके अनुसार होगा ऑब्जेक्ट, ठीक है। इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, कई बार यहाँ यहाँ पे चेंज नहीं, यहाँ पे भी चेंज होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो पॉइंट है थर्ड, अगर हमारा रिपोर्टेड जो स्पीच है वो पास्ट परफेक्ट टेंस का हो, सॉरी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का हो, तो उसको हमने पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज करना है। For example he said to me they have never helped me. अब हम क्या करेंगे इसको, ही टोल्ड मी दैट, उसके बाद ये दे जो है थर्ड पर्सन है, ये जाएगा ऑब्जेक्ट के पास, है ना, ये sorry third person no change, third person no change sorry. तो थर्ड पर्सन में जो है सन फॉर्मूला होता है, उससे भी याद रख सकते हैं आप, ठीक है। तो नो चेंज हमारा यहाँ पे है। तो दे, उसके बाद हैड, क्योंकि हैव है, दे के साथ हैव है प्रेजेंट में, तो यहाँ पे हैड ही होता है, प्लूरल सिंगुलर का कोई चक्कर ही नहीं होता है। फिर नेवर हेल्प्ड मी की जगह पे यहाँ पे क्या आ जाएगा, हिम आ जाएगा, ठीक है। किसको, इसको या उनको, ठीक है, इसको भी कह सकते हैं आप। उसके बाद नेक्स्ट है, अगर हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में हो तो आप उसको पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस जो है चेंज कर देंगे, किसको, रिपोर्टेड स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में, ठीक है। नेक्स्ट जो चीज़ है आप पढ़े, एग्जाम्पल भी करना ज़रूरी है। Ajit said to her I have been teaching, teaching your lover for, uh, 5 years, है ना। जैसे कि अजीत टोल्ड हर दैट, उसके बाद आई गया अजीत के पास, अजीत का ही हो गया, फिर हैव बीन है, हैड बीन टीचिंग, फिर यहाँ पे ही के अनुसार जो है ऑब्जेक्ट होगा हर, ठीक है, for, uh, her lover for 5 years, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो है चेंज करते हैं टेंसेस को। अगर हमारे इस तरीके से हम चेंज करते हैं अगर हमारी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो और रिपोर्टेड स्पीच जो है प्रेजेंट टेंस में आती है तो, ठीक है, उसको हम नेक्स्ट जो उसके क्या होते हैं पास्ट में चेंज करते रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो पॉइंट है थर्ड, वो क्या कहता है, अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच फ्यूचर टेंस में हो, रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो और जो रिपोर्टेड स्पीच है वो हमारे फ्यूचर टेंस में हो, तो हम इनडायरेक्ट स्पीच को किस तरीके से चेंज करते हैं। देखिए, विल का वुड बनाते हैं, शैल का शुड बनाते हैं, विल बी को शुड बी में चेंज करते हैं, सॉरी शैल बी को शुड बी में चेंज करते हैं, विल बी को वुड बी में चेंज करते हैं, शैल हैव को शुड हैव में चेंज करते हैं, विल हैव को वुड हैव में चेंज करते हैं, शैल हैव बीन को शुड हैव बीन में चेंज करते हैं, विल हैव बीन को वुड हैव बीन में चेंज करते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं हटा देता हूँ इसको, ठीक है। जैसे कि he said to me I shall write a letter. अब यहाँ पे सेड टू को टोल्ड में चेंज करना है, ही टोल्ड मी दैट, इनको बोर्ड पे करते हैं ना तब मज़ा आता है, दैट, उसके बाद आए गया ही के पास, ही नो चेंज, ही शैल को, अ, शैल को शुड में चेंज करते हैं, वुड में कैसे कर दिया इसने, शैल को शुड में चेंज करते हैं, ये देखिए यहाँ पे शुड में चेंज करते हैं, यहाँ पे इसने वुड कैसे लिख दिया। तो ही, अ, शैल को शुड में लिखते हैं, he should write a letter, ठीक है। मुझे इसने कंफ्यूज कर दिया एक तरीके से, यहाँ पे शुड क्यों लि-, अ, क्यों नहीं लिखा इसने, यहाँ पे भी शुड क्यों नहीं लिखा इसने, ठीक है, क्योंकि गड़बड़ की बात हो सकती है ये एक तरीके से। शैल का शुड है, विल का वुड है, हाँ He said to me I shall write a letter, he told me that he would write a letter, he would, okay. जब हम ये इस सब्जेक्ट के अनुसार जो है ये चीज़ होती है, ठीक है, तो ये ज़रूरी ध्यान में रखना हमें चाहिए, ठीक है। बाकी इसके बारे में आगे भी डिस्कशन हम ज़रूर से करेंगे। हाँ, ऐसे ही किया हुआ है। तो हमारा इस सब्जेक्ट के अनुसार जो है चेंज होता है, क्योंकि आई और वी के साथ हम जो है शुड रखते हैं, शैल रखते हैं ना, उसी प्रकार से हम विल और वुड का, वुड और शुड का जो है चक्कर रहता है, ठीक है, क्योंकि वो पास्ट फॉर्म भला ही हो बट हम रूल को फॉलो करते हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है, अगर हमारी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है और जो रिपोर्टेड स्पीच है उसमें सब्जेक्ट के बाद can, may, is, am, are, has, have, was, were, has, have के साथ टू प्लस के वर्ब की first form, had to plus के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इनमें से कोई एक हो तो इनडायरेक्ट स्पीच में हम कैन को कुड में चेंज करते हैं, मे को माइट में चेंज करते हैं, इज़ को वॉज में चेंज करते हैं, आर को वर में चेंज करते हैं, एम को भी वॉज में चेंज करते हैं, हैज़ को हैड में चेंज करते हैं, हैव को भी हैड में चेंज करते हैं, वॉज <clears throat> ये तो हो चुके। उसके बाद हमारे जो आ, क्या बोलते हैं उसको, वॉज को हैड में चेंज हैड बीन में चेंज करते हैं, वर को भी हैड बीन में ही चेंज करते हैं, हैज़ हैव के साथ टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो हैड प्लस के टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो जाती है। उसके बाद हैड टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो हम क्या कर देते हैं, हैड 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 दो बार आता है, हैड हैड टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में चेंज कर देते हैं। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे इसको अलग से लिख के एक कागज़ पे और बुक में लगाया जा सकता है और निशान बना के, जैसे कि मान लीजिए कैन लिख दिया यहाँ पे, उसको फिर आप जो है यहाँ पे लिख दो कुड, इस तरीके से। यहाँ पे हैज़ या फिर हैव लिख दिया, उसके बाद टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिख दी, ऐसे ही यहाँ पे तीर का निशान लगा के जिसमें भी हम इसको चेंज करते हैं ऐसे लिख दीजिए। अब एग्जाम्पल देखिए, अशोक सैड टू रमन, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब हो गया पास्ट में, सैड टू बता रहा है पास्ट में, ठीक है, सैड टू को वही टोल्ड में चेंज करना है, तो अशोक टोल्ड रमन दैट, उसके बाद you can speak English, can को किस में चेंज करेंगे, कुड में। यू कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन किसके पास गया, रमन के पास। रमन की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, ही लिख सकते हैं, तो कुड इसका पास्ट फॉर्म हमने बना ही दिया, ठीक है। एग्जाम्पल अगर आप और भी पढ़ के देखना चाहें तो देख सकते हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन मुझे जो है ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन एक एग्जाम्पल मुझे दिख गया वो देख लेता हूँ।
He said I had to do the work. अब यहाँ पे सैड है, सैड को सैड ही रखेंगे, ही सैड सैड that, उसके बाद है क्या, आई, आई क्या है, फर्स्ट पर्सन, गया किसके पास, सब्जेक्ट के पास, तो वो हमारा ही ही रहेगा। उसके बाद क्या है, had to, had to plus के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब यहाँ पे क्या होगा, हैड, हैड और उसके बाद टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और फिर द और फिर वर्क, यानी कि पूरा का पूरा हमारा ऑब्जेक्ट है ना। तो यहाँ पे हैड हैड जो है ये खास चीज़ है, इसीलिए मैंने इस एग्जाम्पल को भी लिया। नेक्स्ट पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट है और नेक्स्ट पॉइंट है, ये हमारा क्या कहता है, ये कहता है कि रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच में सब्जेक्ट के बाद कुड, शुड, वुड और माइट का यूज़ किया गया है तो हम जो है इनको सेम ही रखते हैं। कुड को कुड रखते हैं, शुड को शुड रखते हैं, वुड को वुड रखते हैं, माइट को माइट रखते हैं। ही सी सैड टू मी, ये, अ, पास्ट टेंस की ही बात हो रही है। सी सैड टू मी, क्योंकि इनका तो कुछ चेंज करना ही नहीं है क्योंकि ये तो ऑलरेडी पास्ट में ही है, तो सैड टू को टोल्ड में चेंज कर दिया, मी that, उसके बाद आई गया सी के पास, सी का सी रहेगा, कुड का कुड रहेगा, सोल्व का सोल्व रहेगा, द का द रहेगा, प्रॉब्लम का प्रॉब्लम रहेगा। ठीक है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। नेक्स्ट जो पॉइंट है, अगर रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच दोनों पास्ट टेंस में है, सबसे पहले ए पॉइंट में इनडायरेक्ट स्पीच में रिपोर्टेड स्पीच के सिंपल पास्ट टेंस और पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज कर दिए जाते हैं। सिंपल पास्ट जो टेंस है उसको पास्ट परफेक्ट में चेंज करते हैं, जैसे कि he said I went to Patna yesterday. अब यहाँ पे रिपोर्टेड स्पीच और रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच दोनों की दोनों जो है पास्ट टेंस में है। अगर हमारा indirect speech, uh, sorry direct speech जो है वो हमारा अगर रिपोर्टेड स्पीच जो हमारा है वो अगर पास्ट टेंस का है, पास्ट इंडेफिनिट का, तो उसको पास्ट परफेक्ट में चेंज करते हैं। ठीक है, ये ध्यान रखना है। जैसे कि he said that, uh, he had gone, went है ना यहाँ पे, तो इसीलिए had gone to Patna the day before. Yesterday को किस में चेंज करते हैं, द डे बिफोर में चेंज करते हैं। यही तो हम तीसरे नंबर वाली जो रूल्स है ना, जनरल रूल्स का तीस-, तीसरा पार्ट है जो अदर पार्ट्स ऑफ स्पीच को चेंज करने की बात कर रहे थे, इस वीडियो के लास्ट में करेंगे उनको, तो यही चीज़ें हैं उसमें, यस्टरडे को द बिफोर डे में जो है चेंज करते हैं।
जैसे कि the teacher said he came late, तो the teacher said that he came है हैड कम लेट, ठीक है। अगर इनडायरेक्ट स्पीच में रिपोर्टेड स्पीच का पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है तो उसको पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में चेंज करते हैं। जैसे कि Dilip said the girl was dancing, तो Dilip said that the girl had been dancing, ठीक है। Miss Tiwari, Tiwari said Mister Mishra was teaching the boys, Tiwari said that Mister Mishra had been teaching the boys, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अगर इनडायरेक्ट स्पीच में reported speech past perfect tense में है तो उसको आप पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में चेंज कर देते हैं। जैसे कि, जैसे कि आप चेंज करेंगे, <clears throat> जैसे कि है Mister Pandey said to me I had finished the work, तो यहाँ पे सैड टू को टोल्ड में चेंज करते हैं, मी ऑब्जेक्ट रहेगा, दैट उसके बाद आए गया मिस्टर पांडे के पास, मिस्टर पांडे का ही हो गया, हैड फिनिश्ड द वर्क। नहीं, ये तो नहीं होना चाहिए, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस इसने कहा था। परफेक्ट टेंस तथा पास्ट परफेक्ट टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ये गलत बात हमने पढ़ी है, इसमें कोई भी चेंज नहीं होता है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। देखिए एक टेबल सी अगर आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं। पास्ट की जब हम बात करते हैं, पास्ट टेंस की, जब वो किस में आता है, रिपोर्टेड स्पीच में आता है, ठीक है। तो अगर पहला सिंपल पास्ट है तो उसको हम क्या कर देते हैं, पास्ट परफेक्ट में चेंज कर देते हैं। अगर हमारा past perfect past continuous tense है तो उसको हम पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में चेंज कर देते हैं। तीसरा और चौथा जो टेंस होते हैं वहाँ पे नो चेंज रहता है, सेम रहते हैं वो लोग, ठीक है। बस उसमें इस चीज़ में चेंज हो सकता है अगर यहाँ पे भी ऑब्जेक्ट आया तो। उसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट है वो यहाँ तक जो बात है ना वो ख़त्म हो जाती है। क्या वो ये ख़त्म हो जाती है कि टेंसेस को किस प्रकार से चेंज किया जाता है, ठीक है, टेंसेस को किस प्रकार से चेंज किया जाता है। अब तीसरी जो जनरल रूल्स की बात है वो मैंने अभी सर्कल के अंदर डाल दी है, change of other parts of speech. वो कैसे चेंज होते हैं? यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो और रिपोर्टेड स्पीच में नियरेस्ट मीनिंग एक्सप्रेसिंग वर्ड्स यानी कि निकटता अर्थ सूचक शब्द को डिस्टेंट मीनिंग एक्सप्रेसिंग वर्ड्स यानी कि दूरस्थ अर्थ सूचक शब्दों से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं जब यूज़ किया जाता है। जैसे कि दिस यह, दैट वह, तो डायरेक्ट में दिस यूज़ किया जाएगा तो इनडायरेक्ट में दैट यूज़ करना है। इसी प्रकार से दीज का those, here का there, now का then, दस का सो, हैंड्स का थेंस, टुडे का that day, tonight का that night, this day का that day, this night का that night, tomorrow का the next day, the following day, on the morrow, इस तरीके से कर सकते हैं। यस्टरडे को the previous day, the day before कर सकते हैं। The day before yesterday को टू डेज बिफोर कह सकते हैं। The day after tomorrow को इन टू डेज टाइम कह सकते हैं। लास्ट वीक को द प्रीवियस वीक कह सकते हैं, द वीक बिफोर कह सकते हैं। उसके बाद है लास्ट मंथ को दो तरीके से कह सकते हैं, the previous month, the month before. Last year को भी ऐसे ही बोलते हैं, लास्ट नाइट को भी ऐसे ही बोलते हैं, लास्ट डे को भी ऐसे ही बोलते हैं, नेक्स्ट वीक को द फॉलोइंग वीक बोलते हैं, नेक्स्ट मंथ को the following, the following month बोलते हैं। इसी प्रकार से next year, next night, next day, come को गो में चेंज करते हैं, आ ईयर को आ ईयर बिफोर में चेंज करते हैं। इसी तरीके से आप जो है एक नोट भी यहाँ पे देख सकते हैं जिसको मैं बड़े ध्यान से पढ़ने वाला हूँ यहाँ पे, और उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो पार्ट होगा वो स्पेशल रूल्स से रिलेटेड होगा। ऐसे ही छोटे-छोटे पार्ट्स में हमें वीडियोस बनानी पड़ेंगी, अम, because, uh, जो टाइम है ना वो बहुत कम होता है हमारे पास, समय निकाल निकाल के वीडियोस बनाने पड़ते हैं, तो आपको इसी तरीके से वीडियोस जो है उपलब्ध होंगे। रिपोर्टेड स्पीच में प्रयुक्त निकटता सूचक शब्दों से यह पता चले कि वस्तु, जगह, स्थान, समय, परिस्थिति अगर स्पीकर यानी कि वक्ता के साथ प्रेजेंट में मौजूद है, ठीक है, अगर जो निकटता शब्द सूचक हैं यानी कि जो डायरेक्ट में जो पाए जाते हैं शब्द, जैसे कि ये वाले, इनसे अगर ये पता चलता है कि जो स्पीकर है वो प्रेजेंट में उसके पास वो चीज़ है, तो ऐसी स्थिति में निकटता शब्द सूचकों को या शब्दों को दूरी सूचक शब्दों में नहीं बदला जाता। यानी कि एग्जाम्पल देखिए आप पहले तो, Mohan said this is my book. Mohan ने कहा कि ये मेरी किताब है। दिस यानी कि ये जो हमारा निकटता शब्द सूचक जो शब्द है ये यहाँ पे क्या कहता है, ये यहाँ पे ये कह रहा है कि जो ये किताब है ना, ये किताब जो बोलने वाला है ना उसके पास है, अभी मौजूद है। This is my book. Mohan ने कहा कि ये मेरी किताब है, तो वो उस वो हाथ में लिए हो सकता है, उसके पास रखी हुई हो सकती है। तो कहने का मतलब क्या है, वो किताब अभी उसके पास है, उसके कंट्रोल में है। तो हम इसको जो है इनडायरेक्ट में भी चेंज नहीं करेंगे। लेकिन क्या चेंज हो जाएगा, मोहन सेड दैट, दिस का दिस रहेगा, इज़ का वॉज हो जाएगा, माय का हिज हो जाएगा, फिर हिज बुक है ना। किसकी किताब है फिर ये, मोहन की किताब है ये। मोहन ने कहा था कि ये किताब जो है किसकी थी, उसकी थी, ठीक है। तो ये कहता है, ये होती है बात। ये यहाँ पे नोट है क्योंकि हमने अभी दो सेकंड पहले पढ़ा था कि जो हमारे निकटता जो सूचक शब्द होते हैं वो किस में चेंज कर दिए जाते हैं, दूरी सूचक शब्दों में चेंज कर दिए जाते हैं। लेकिन एक सिचुएशन ऐसी होती है जिसमें अगर वो चीज़ प्रेजेंट में उसके पास मौजूद है, वर्तमान काल में उसके पास मौजूद है या उसके हाथ में है, तो आप वहाँ पे जो है सेम के सेम जो है निकटता शब्द सूचकों को रखते हैं, ठीक है। Thanks for watching, thank you so much. मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो आप जो है शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और मैं आपको क्या बताऊं बताइए, ठीक है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।